Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज लेकर आई हूँ class 11th Hindi कोर की बुक है आरोह भाग एक। इसके काव्य खंड को हम पढ़ रहे हैं। काव्य खंड का हमारा अध्याय है ghar ki yaad. ये कविता हमारे सामने प्रस्तुत करी है भवानी प्रसाद मिश्र जी ने। आज इसके हम करने जा रहे हैं multiple choice question, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न। तो देखिए, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि जो हमारी class 11th है उसमें हमारे दो कोर्स चलते हैं, कोर और इलेक्टिव। ये दोनों अलग ही अलग कोर्स हैं, इसलिए इनमें बुक्स भी अलग-अलग चलती हैं। अब जैसे कि आज हम करा रहे हैं कोर, तो कोर में हमारी तीन बुक्स चलती हैं। पहली है आरोह भाग एक, दूसरी है वितान भाग एक और हमारी एक तीसरी बुक है अभिव्यक्ति और माध्यम। ये बुक ऐसी है जो class 11th और ट्वेल्थ दोनों में कंबाइंड रूप से पढ़ाई जाती है, क्योंकि इसके कुछ चैप्टर 11th के हैं और कुछ ट्वेल्थ के हैं, और जो चैप्टर 11th के हैं वो भी आपके कोर और इलेक्टिव दोनों ही सिलेबस में पढ़ाए जाते हैं। तो वो बुक जब पढ़ाएंगे तो सब चीज़ क्लियर करेंगे, लेकिन अभी हम आ जाते हैं हमारे ये कोर की ये जो पहली बुक है आरोह भाग एक। ये बुक हमारी दो खंडों में विभक्त है, गद्य खंड और काव्य खंड। गद्य खंड हम कंप्लीट कर चुके हैं, अब आ जाते हैं काव्य खंड पे। काव्य खंड जो है हमारे पास में, जो आज हम चैप्टर लेकर आए हैं ghar ki yaad. भवानी प्रसाद मिश्र जो हैं वो स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने के कारण जो है जेल में बंद हैं और वहाँ पर सावन के मौसम में जब बहुत ज़्यादा अत्यधिक बारिश हो रही है तो उस समय उस बारिश यानी कि वर्षा के मौसम में उन्हें अपने घर की बहुत याद आ रही है और उसी को याद करते हुए उन्होंने इस कविता को लिखा और इस कविता में उन्होंने अपने घर के हर एक सदस्य का बहुत ही अच्छे से व्याख्यान किया है। तो ये कविता का डिटेल एक्सप्लेनेशन, एनसीईआरटी सोल्यूशन और आपका most important question, complete chapter revision हम कर चुके हैं। तो अब देखते हैं multiple choice question यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न। तो ध्यान रखिएगा, जब हम काव्य खंड के एक क्वेश्चंस करते हैं, खास तौर से बहुविकल्पीय प्रश्न, तो ये ध्यान रखना है जहां आपको कवि का परिचय, कवि की काव्यगत विशेषताएं, पाठ के बारे में जो पाठ परिचय वो रहता है, कविता का परिचय जो रहता है वो, कविता के अर्थ, कविता का आश्रय, उनके बाद जो शब्दार्थ दिए रहते हैं, क्वेश्चन आंसर दिए रहते हैं, कहीं से भी प्रश्न आ सकते हैं। तो बिल्कुल जब भी आप कोई चैप्टर तैयार करो इसी तरीके से तैयार करना है कि जहां आप सब कुछ रेडी करेंगे। तो ये तो हमने आपको बता दिया और इसी तरीके से हम इस पार्ट के भी प्रश्न आपके लिए लेकर आए, इसी तरीके से लाए, हर जगह से हम आपके लिए प्रश्न इकट्ठा किया है। तो चलिए देखें, सबसे पहला प्रश्न है, कवि को अक्सर किसकी याद आती है? परिवार की, मित्र की, पत्नी की या सगे संबंधियों की? तो उन्हें किसकी याद आ रही है इस कविता में? हमने देखा ना, पूरी कविता काफी बड़ी कविता है। तो कौन कौन जो है कवि किसको याद कर रहे हैं? वो याद कर रहे हैं अपने परिवार को, अपने माता को, पिता को, अपनी बहनों को, भाइयों को, उनके साथ जो वक्त बिताया उन सभी को उन्होंने वो याद कर रहे हैं इस कविता में। क्यों? क्योंकि भाई वो तो जेल में बंद है ना, उनके पास तो है नहीं। अब वो इसके साथ साथ ये भी इमेजिन कर रहे हैं कि जब वो इस समय अपने घर पर नहीं होंगे तो उनके घर वाले कैसा महसूस कर रहे होंगे। तो ये जहां परिवार के सभी सदस्यों को याद कर रहे हैं तो उनकी गैर मौजूदगी में उनके घर के सभी लोग किस तरीके से दुखी होंगे ये भी बताया है उन्होंने। जेल में कवि क्या करने में व्यस्त रहता है? अब क्या करता है ये कविता में दिया गया, क्या चीज ऐसी है जिसमें वो अपना टाइम व्यतीत करते हैं का, काम करने में। अब ये चूंकि एक कवि हैं तो इसका मतलब है क्या कविताएं करते हैं? नहीं। क्या दिया है? बागवानी में, दस्तकारी में, चित्रकारी में या चरखा काटने में। तो वो क्या करते हैं? बाबा गांधी के जो चरखा है उनको काटने में वो व्यस्त रहते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, जेल में कवि किससे भागता है? अब वो किस चीज से भागता है? अब देखिए ये जो इस तरीके के प्रश्न हैं आपको देखने में बड़े छोटे लग रहे हैं, लेकिन इनके पीछे बहुत सारी चीजें छिपी हुई होती हैं। अब ये आपको इस इस क्वेश्चन का आंसर आप तभी दे सकते हो जब आपने पूरी कविता पढ़ी हो। एक तो भागना होता है लिटरली हम रन कर रहे हैं, लेकिन एक होता है कुछ चीज़ों से हमें दूर रहते हैं हम, तो उसको भी हम भागना कहते हैं। तो यहाँ पर वो भागने का तात्पर्य क्या है? किसी चीज़ से दूर रहने से। क्या दिया है? अंधकार से, शोर से, आदमी से या बंदूक से। तो जो कविता में दिया गया उसके हिसाब से वो आदमी से भागता है, यानी कि वो आदमी से दूर रहता है। किसी भाई जेल है, जेल में बहुत सारे लोग बंद हैं भाई, कुछ चोर बदमाश भी हैं, कुछ डाकू लुटेरे भी हैं, कुछ स्वतंत्रता संग्रामी भी हैं, बहुत सारे लोग हैं। तो वो किसी से बात ही नहीं करना चाहते हैं। वो किसी भी आदमी को देखते हैं तो कट लेते हैं, वो मतलब मतलब उनको किसी से कोई बात नहीं करनी, चुपचाप अपना अकेले रहना है। प्रश्न संख्या चार है, कवि कारावास में किसे संबोधित कर रहा है? अब ये पूरी कविता उन्होंने किसको संबोधित, यानी कि ये कविता जब वो लिख रहे हैं तो यानी कि वो किसी से बात करते हुए इस कविता को लिख रहे हैं। अब वो किसको संबोधित कर रहे हैं, अर्थात वो किससे संवाद कर रहे हैं जो उन्होंने इस कविता में मेंशन किया है। तो ये तो बात उन्होंने पहली लाइन में, कविता की पहली लाइन में ही बता दिया है कि वो किससे बात कर रहे हैं। सावन को, पिता को, बादल को या माता को। तो वो उन्होंने इस पूरी कविता में किसको संबोधित किया है, किससे वार्तालाप कर रहे हैं? वो बात कर रहे हैं सावन से, ठीक है ना। तो बहुत रात भर गिरता रहा, ठीक है, मन भावनाओं से तिरता रहा, इस तरीके से कविता है ना। तो वो उसका तात्पर्य क्या है कि वो सावन को बता रहे हैं कि मेरे उनमें क्या भावनाएं चल रही हैं, क्या हो रहा है।
प्रश्न संख्या पांच है, कवि ने किस स्वाधीनता आंदोलन में भाग लिया था? अब कवि हमारे कहाँ जेल में बंद हैं, तो कौन से स्वाधीनता आंदोलन में, यानी स्वाधीनता आंदोलन का मतलब तो सीधे है कि हमारे देश की आज़ादी के लिए जो आंदोलन होता है, तो उसके लिए भी कई आंदोलन चलाए गए थे ना, तो उसमें कौन सा आंदोलन है? असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या इनमें से कोई नहीं। तो किस आंदोलन में, ये बात आपको कहाँ पर पता चलेगी? जहां पर हम कविता का परिचय पढ़ रहे हैं, वहां से हमें ये पता चलेगी कि वो किस आंदोलन की बात कर रहे हैं। वो असहयोग आंदोलन में भाग ले रहे हैं। तो इसलिए मैंने आपको बोला ना कि कविता पढ़ना है, कविता का अर्थ पढ़ना है, उसका आश्रय पढ़ना है, कविता का परिचय पढ़ना है। तो जो कविता का परिचय है उससे ये प्रश्न आया है कि वो असहयोग आंदोलन में जेल में बंद थे और वहां पर बैठकर उन्होंने इस कविता को सम, सावन को संबोधित करते हुए लिखा है। प्रश्न संख्या छह है, कवि अपनी कुशलता का संदेश किसे देना चाहता है? वो किसको अपनी कुशलता का संदेश दे रहे हैं कि हाँ मैं ठीक हूँ, सही है। अब उन्होंने क्या किया, सावन को संबोधित किया, सावन से बात की और सावन से ही वो संदेश पहुंचा रहे हैं, मगर किसको वो संदेश दे रहे हैं? अपनी माता को, अपने पिता को, अपनी बहन को या अपने भाइयों को। तो बात तो वो कविता में सभी की कर रहे हैं, लेकिन संदेश किसी एक को ही पहुंचा रहे हैं, वो है अपनी पिता को। किसको? अपने पिता को बोल रहे हैं कि उनको जाके कहना कि मैं यहाँ पर ठीक हूँ, खुश खुश हूँ। ये मत कहना जैसा मैं यहाँ हूँ वैसा तुम वहां जाकर मत बताना, नहीं तो वो और ज्यादा दुखी होंगे। प्रश्न संख्या सात है, कवि के अनुसार किसकी आयु अधिक होने पर भी उनमें युवाओं जैसा उत्साह है? अब कविता में वो किसके बारे में बात करें कि उनकी आयु अधिक है, मतलब उनकी उम्र ज्यादा है, लेकिन उस उम्र के बावजूद भी उनके अंदर जोश भरपूर है, बहुत ज़्यादा उत्साह है। तो ये बात उन्होंने किसके लिए बोली है? पिता के लिए, माता, दादा या दादी। तो उम्र में तो यही सब ज़्यादा होते हैं, तो दादा दादी की तो उन्होंने बात ही नहीं करी, तो वो तो पहले निकाल दो। और माता के बारे में उन्होंने ये चीज़ बोली नहीं, तो सीधे सीधे किसके बारे में बात करी उन्होंने? ये अपने पिताजी के बारे में उन्होंने बोला है। कवि किसकी गोद में सिर रखकर अपने सारे दुख भूल जाया करता है? ये कवि नहीं, हम सबके साथ होता है। आप किसी भी तकलीफ में हो, दुख में हो, थोड़ी देर मम्मा के पास आके बैठ जाओ, उनकी गोद में सर रख दो, तो आपकी सारी तकलीफ, सारे दुख जो है जैसे लगता है फुर्र हो गए, सारी थकान हमारी उतर जाती है। तो किसकी गोद में रखा, ये तो मैंने आंसर आपको पहले ही बता दिया ना। माता की, पिता की, भाई की या बहन की। तो किसकी सर पे गोद में सर रखते थे? वो है माता की गोद में।
प्रश्न संख्या नौ है, कवि ने घर को किससे भरा पूरा पाया है? अब उन्होंने बताया है ना कि उनका परिवार किस चीज से भरा, घर उनका किस चीज से भरा हुआ है, अन्न से, धन से, खुशी से या परिवार से। तो उनका घर जो भरा हुआ है वो है खुशी से। क्यों? क्योंकि भाई चार भाई, मतलब पांच तो ये लोग कवि को मिला दे तो पांच हो जाएंगे, चार बहनें हैं, माता है, पिता है, सभी एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और खुशियों से भरा पूरा उनका पूरा परिवार है। प्रश्न संख्या दस है, कवि को किस ऋतु में घर की याद आती है? कौन सी ऋतु में घर की याद आ रही है? सावन। सावन के महीने में वो चीज लिख रहे हैं, बारिश हो रही है, तो सावन का महीना किस ऋतु में आता है? सावन जो है वो महीने का नाम है, लेकिन ऋतु कौन सी होती है? वो ऋतु होती है वर्षा ऋतु। तो वसंत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, शरद ऋतु या वर्षा ऋतु, तो कौन सी ऋतु है? वो है आपकी वर्षा ऋतु। प्रश्न संख्या ग्यारह है, कवि की कितनी बहनें हैं? अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, और वैसे भी उन्होंने वो चीज कविता में बताई है, चार भाई चार बहनें, ठीक है, भुजा भाई बताया ना, भुजा भाई माँ जो है ये इस बारे में बताया। तो इस तरीके से वो बता रहे हैं कि उनके चार भाई हैं और चार बहनें हैं। तो सीधे सीधे कितनी बहनें हो गई आपकी? चार बहनें। कवि के कितने भाई हैं वो भी मैंने आपको बता दिया, चार भाई। अगर ये पूछा जाए कि कवि कितने भाई बहन हैं, तब आप कितना बोलोगे? वो है नौ भाई बहन। पांच हुए भाई, चार भाई हैं, खुद एक कवि पांच हो गए और चार बहनें, तो कितने हो गए टोटल भाई बहन? नौ भाई बहन हो गए। हम्म प्रश्न संख्या तेरह है, कवि ने भाई को क्या कहा है? भुजा, हाथ, पैर या मुंह? ये तो अभी हमने बताया था ना, भुजा, चार के जो भुजा है उनको वो बताया था। भुजा का मतलब आप जानते हो ना, ये पूरी बाजू, उसको हम भुजा बोलते हैं। प्रश्न संख्या चौदह है, कवि के पिता के बोलने में किसकी गर्जना सुनाई देती है? अब उन्होंने बताया ना कि जब उनके पिता बोलते हैं तो उनकी आवाज में जो गर्जना होती है वो किस तरह होता है ना, कुछ लोगों की आवाज बहुत भारी होती है, प्रेसिव होती है, उनकी बात सुनो तो बहुत वजन लगता है, एक वो होता है, एक उनकी आ, कुछ लोगों की आवाज में ही भारीपन होता है, तो उनके पिता की आवाज में वो भारीपन है। वो किस चीज़ की का भारीपन है? सिंह की, हाथी की, सुंदर की या बादल की? तो किसकी गर्जना जो सुनाई देती है वो है बादल की गर्जना। अब बादल की गर्जना कैसे होती है? अब वर्षा ऋतु है, अब वर्षा ऋतु में जब बादल कड़कते हैं तो देखा ना आपको कितनी तेज आवाज आती है, हो ना। तो जब उनके पिताजी बोलते हैं तो उसी तरह की गर्जना सुनाई देती है।
प्रश्न संख्या पंद्रह है, कवि का घर किसका भंडार है? किस चीज का भंडार है? धन का, अनाज का, खुशियों का या दुखों का? तो उनका घर किस चीज का भंडार है, किस चीज से भरा हुआ है? वो है खुशियों का भंडार है। प्रश्न संख्या सोलह है, कवि के भाई आपस में किसके कारण बहुत गहरे जुड़े हुए हैं? अब आपस में उनका ऐसा क्या है, कोई होता है ना भाई बहुत सारे होते हैं तो लड़ाई झगड़ा भी होता है, लेकिन यहाँ पर भाइयों के बीच में बहुत सारा अपनत्व प्यार दिखाया गया। तो किसके कारण वो आपस में इतना ज्यादा जुड़े हुए हैं? पैसे के कारण, घर के कारण, ईर्ष्या के कारण या प्रेम के कारण? तो किसके कारण जुड़े हैं? वो है प्रेम के कारण वो आपस में इतना जुड़े हुए हैं। प्रश्न संख्या सत्रह है, ghar ki yaad शीर्षक कविता के कवि का नाम बताइए। अब ये जो कविता हम पढ़ रहे हैं इसके कवि कौन है? उन्होंने खुद अपने बारे में बता रहे हैं, अपने परिवार के बारे में बता रहे हैं, अपनी परिस्थिति के बारे में बता रहे हैं, तो वो कवि कौन है? सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, भवानी प्रसाद मिश्र या महादेवी वर्मा? तो कौन है वो? वो है भवानी प्रसाद मिश्र जो है इस कविता के रचयिता हैं। प्रश्न संख्या अट्ठारह है, ghar ki yaad कविता कहाँ पर लिखी गई है? अब कहाँ पर है कवि, कहाँ पर बैठकर इस कविता को लिख रहे हैं? नदी के किनारे, जेल में, विद्यालय के प्रांगण में या घर के प्रांगण में? तो वो कहाँ बैठे हैं? वो बैठे हुए हैं जेल में। जेल में बंद है ना, वहीं पर उन्होंने इस कविता की रचना करी है। तो सीधे सीधे कहाँ है वो? जेल में। प्रश्न संख्या उन्नीस है, कवि को जेल में क्यों बंद कर दिया गया है? आखिर उनको जेल में क्यों रखा गया, क्या कारण है भाई वहां बंद कर दिया गया? सन 1942 के आंदोलन में भाग लेने पर, चोरी के मामले में, गबन के मामले में, गबन का होता है मतलब धोखाधड़ी करके जो पैसे हड़प लिए जाते हैं उसको गबन कहते हैं, देशद्रोह के मामले में। तो उन्हें किस लिए जेल में बंद किया है? क्योंकि उन्होंने 1942 में असहयोग आंदोलन में पार्ट लिया था, इसलिए उन्हें जेल में बंद किया गया है। प्रश्न संख्या 20 है, रात भर पानी गिरने की तुलना कवि ने किससे की है? सारी रात पानी, भाई साहब बारिश का मौसम होता है ना, कभी कभी देखिए पूरा दिन बरस रहा है, एक एक दो दो दिन पानी बरसता रहता है। तो अब क्या है, जब कभी हमारे जेल में बंद थे तो उस रात सारी रात बारिश होती रही, तो उसकी तुलना वो किस चीज से कर रहे हैं? नदी की धारा से, झरने के प्रवाह से, कवि के प्राण और मन के घिरने से या रात भर जगने वाले व्यक्ति से। तो जो कविता में लाइन दी है ना, रात भर पानी गिरता रहा, मन प्राण जो है तिरता रहा, तो क्या है, प्राण मन तिरता रहा, अर्थात कवि ने प्राण और मन के घिरने की बात करी है। अर्थात प्राण मन का घिरने का तात्पर्य होता है कि उनकी जो प्राण है और मन है उसमें दुख व्याप्त हो रहा है, उन्हें अपने घर की याद आ रही है इस समय में। प्रश्न संख्या 21 है, कवि की मां का पत्र कवि को क्यों नहीं आता है? अब वो चूंकि जेल में बंद है, अब उनकी मां जो है उनको पत्र नहीं भेजती, इसका कारण क्या है?
वह कवि से नाराज थी इसलिए, अब चूंकि उन्होंने असहयोग आंदोलन, आंदोलन में पार्ट लिया और वो जेल में आ गए, इसलिए उनकी माँ नाराज हैं, इसलिए वह अनपढ़ हैं, पढ़ लिख नहीं सकती, इसलिए वो पत्र ना भेज सकती हैं और ना ही वो पढ़ सकती हैं, इसलिए वह कवि को नहीं चाहती, वो कवि को प्यार नहीं करती, इसलिए वो पत्र नहीं लिखती। उनके पास कवि का पता नहीं है, यानी कि उनके पास एड्रेस नहीं है तो वो कैसे लिखें। तो देखिए जो हमारी इस कविता में बताया गया है, कारण ये है कि उनकी माँ का कोई पत्र नहीं आता, उसका सबसे बड़ा कारण है उनकी माँ पढ़ना लिखना नहीं जानती, अर्थात अनपढ़ है, इसलिए वो जो है अपने पुत्र को जो कि जेल में बंद है अर्थात भवानी, उनको वो पत्र नहीं लिख पा रही हैं, इसीलिए उनको वो पत्र प्राप्त नहीं होता, अर्थात वह अनपढ़ थी इसलिए। प्रश्न संख्या 22 है, कवि के पिता को क्या नहीं व्यापा? व्यापा का मतलब होता है क्या चीजें हमारे ऊपर नहीं चढ़ने पाई, ठीक है। अब ये व्यापा शब्द जो है कविता में जस का तस लिया गया है, लिया गया है ना, वैसे ही है। बुढ़ापा, जवानी, बचपन या किशोरावस्था। अब पिता जो है, अब चूंकि भवानी खुद यंग है तो पिता तो जाहिर सी बात है बूढ़े बूढ़े हो गए ना, हो गए कि नहीं, मतलब पचास पचास पचपन सत्तावन के तो होंगे, होंगे ही ना, इस तरीके से उम्र में होंगे, लेकिन तब भी उनके ऊपर जो है वो बुढ़ापा नहीं चढ़ा है। क्यों? क्योंकि वो इतना फिट रहते हैं, फिट रखते हैं अपने आप को, तंदुरुस्त रखते हैं, वर्जिश करते हैं, सब कुछ गीता पाठ वगैरह करते हैं, सब करते हैं, तो इसकी वजह से वो क्या है, वो तंदुरुस्त हैं। तो सीधे सीधे क्या हुआ, उनको बुढ़ापा नहीं व्यापा। प्रश्न संख्या 23 है, कवि के पिता का बोल कैसा था? अब वो बोल बोल जब उनकी आवाज होती थी तो क्या होता था, बादल गरजते थे, तो उनका बोल कैसा बताया गया है, कोयल के समान मधुर, शेर के समान भयंकर, बादल की गर्जन के समान, बिजली की कड़क के समान। तो किस तरीके से बताया गया है कविता में, वो है बादल के गर्जन के समान, उनके ना बोल में जो है बादल का गर्जन सुनाई देता था। प्रश्न संख्या 24 है, कवि के पिता के काम की शैली के सामने कौन लज्जित होता है? यानी कि उनके काम करने का जो तरीका है, सब कुछ है, उसके सामने कौन लज्जित हो जाता है। अब जाहिर सी बात है, इतना ही है, जो एज वाले होने के बावजूद भी उनके अंदर जो है इतना ज़्यादा चुस्ती फुर्ती है, तो किस तरीके के लोग उनके काम से लज्जित हो जाते हैं? शेर, कोयल, बादल या झंझा। वो है क्या आपका झंझा, अर्थात तूफान। क्या इसमें दिया है, उनसे झंझा लरजता था। लरजता मतलब जो है वो लज्जित होता था। अब तूफान जब आता है तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा तेज आंधी तूफान चलता है, खड़खड़ खड़खड़, बहुत तेजी होती है, लेकिन उससे ज़्यादा तेजी जो है कवि के पिताजी के काम में थी, इसलिए वो चीज़ उसको उन्होंने उनके तूफान से कंपेयर किया कि तेजी है, हर चीज़ को व्यवस्थित करके सही चीज़ें, जबकि तूफान जो है हर चीज़ को अव्यवस्थित कर देता है, ख़राब कर देता है, हो जाता है ना। तो यहाँ पर वो क्या करता है, वो हर एक चीज़ को वो व्यवस्थित करते हैं और तूफान से कहीं ज़्यादा तेज़ी उनके काम में रहती है।
प्रश्न संख्या 25 है, कवि के पिता किसके आगे नहीं हिचकते? ईश्वर, परिवार, मौत या तूफान। अब हिचक का मतलब होता है जैसे हम किसी के सामने हम आए एकदम से, अब हम उस चीज़ से डरते हैं तो हम हिचक ही जाएंगे, हम हो जाएगा ना। अब जैसे आप मान लो हमको छिपकली से डर लगता है तो हमने अगर छिपकली देख ली तो हम हिचक जाएंगे एकदम पीछे, ऐसे हिचक का मतलब हम पीछे हट जाएंगे, हो जाएगा ना। तो कवि जो है वो किसके सामने नहीं हिचकते, अर्थात उनको किससे डर नहीं लगता? मौत से। अब मौत एक ऐसी चीज़ है कि अच्छा अच्छा आदमी उससे डरेगा, लेकिन पिता के अंदर ये बात जो बोली गई ना कि मौत से नहीं हिचकते, इसका मतलब ये बताया गया है कि उनके पिता जो हैं वो बहुत हिम्मती और बहादुर हैं, हैं? इसलिए वो मौत से नहीं हिचकते। प्रश्न संख्या 26 है, कवि के पिता किसका नाम लेकर रो पड़ेंगे? अब क्या बताया गया, किसका नाम लेकर रो पड़ेंगे? भाई घर में तो सभी लोग हैं, चार भाई हैं, चार बहनें हैं, पिता हैं, माता है, जो एक नहीं है उसी के नाम से रो पड़ेंगे। कौन है? हमारे कवि। बहनों का नाम लेकर, छोटे बड़े छोटे बेटे का लेकर, अपने पांचवें बेटे का या पत्नी का, तो किसका नाम लेकर वो रो पड़ेंगे? वो है अपने पांचवें बेटे अर्थात भवानी का नाम लेकर वो रो पड़ेंगे। प्रश्न संख्या 27 है, कवि ने सोने पर सुहागा किसके लिए कहा है? सोने पे सुहागा, ये बात किसके लिए बोली है? पिता के लिए, अपने लिए, भाइयों के लिए या बहनों के लिए? ये बात कवि ने खुद अपने लिए बोली है। कहने का तात्पर्य है उन्होंने सोने बताया है अपने चारों भाइयों को और सुहागा बताया है खुद अपने आप को। भाई भाई तो अच्छे हैं, लेकिन इनके कर्म जो हैं, इन्होंने स्वतंत्रता में भाग लिया जो इनके पिता खुद चाहते थे, हे उनके पिताजी भी इसी में थे, तो इस वजह से उन्होंने ये बहुत ही अच्छा काम किया, इसीलिए इसे सोने पे सुहागा बोला गया है। प्रश्न संख्या 28 है, कवि के पिता ने स्वर्ण बेटे किसे कहा है? अब कवि के पिता जो हैं वो स्वर्ण बेटा बेटे किसे कहते हैं? कवि को, कवि के अन्य भाइयों को, देशभक्तों को या सैनिकों को। अब देखिए यहाँ पर सोने पे सुहागा है, तो सोना किसको कहा गया? उनके चार भाइयों को, और सुहागा कौन है? खुद भवानी अर्थात कवि। तो स्वर्ण बेटे किसे कहा? कवि के अन्य भाइयों को। प्रश्न संख्या 29 है, कवि की मां की कोख कब लज्जित होती? यानी कि अब ऐसा क्या काम होता कि उनकी कोख कोख लज्जित होने का तात्पर्य यहाँ पर ये होता है, ये एक मुहावरा है, इसका अर्थ होता है कि बच्चे द्वारा कुछ ऐसा काम किया जाए कि वहां पर माँ जो है वो लज्जित हो, यानी कि बच्चा कोई ऐसा काम करे जिससे माँ को बहुत ही ज्यादा मान मान और सम्मान की हानि हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर ऐसा कोई काम ऐसा कौन सा होता जिससे माँ लज्जित हो जाती। क्या था? यदि कवि आंदोलन में भाग ना लेता, यदि कवि कविता ना लिखता, यदि कवि जेल से भाग आता, यदि कवि गीत ना गाता। तो कविता में जैसा बताया गया कि अगर जो है कवि अर्थात भवानी जो है वो स्वतंत्रता आंदोलन में भाग ना लेते तो वो अपनी माँ को, माँ के मान सम्मान को हानि पहुंचाते। ठीक है, तो सीधा सीधा क्या है कि यदि कवि आंदोलन में भाग ना लेते तो माँ की कोख लज्जित हो जाती, यानी कि उन्होंने जो काम किया है स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने का वो बहुत ही सम्माननीय कार्य है। प्रश्न संख्या 30 है, पांव पीछे हटाने का अर्थ क्या है? अब जैसे मैंने बताया कि ये क्या है, एक मुहावरा है। पांव पीछे हटाना, इसका अर्थ क्या हुआ? पांव के बल चलना, भाई सभी पांव के बल ही चलते हैं। फिर ये पीछे की ओर जाना यानी कि बैक में। प्राण या वचन का पालन, प्रण या वचन का पालन ना करना या उल्टे पांव चलना। तो यहाँ पांव पीछे हटाने का तात्पर्य है प्रण या वचन का पालन नहीं करना। जैसे हम किसी चीज का काम करने का प्रण लेते कि नहीं हमको ये करना है, हम किसी को वचन दे देते हैं कि नहीं हम ये काम करेंगे और उसके बाद हम नहीं करें, तो वो कहते हैं पांव पीछे हटाना। प्रश्न संख्या 31 है, कवि अपना संदेश किसके माध्यम से भेजना चाहता है? किसके माध्यम से भेज रहा है कवि के संदेश? कवि तो जेल में बंद है, अब वहां पर जो स्थिति है, जो महसूस कर रहे हैं, जो कुछ भी उनके साथ हो रहा है, उस बात को वो छिपाकर अच्छा अच्छा संदेश वो भेजना चाहते हैं अपने परिवार वाले यानी कि अपने पिता के पास में। अब वो किसको मैसेंजर बना रहे हैं, किसके जरिए भेज रहे हैं? डाकिए के जरिए, बादल के जरिए, देशभक्त के जरिए या अपने जो है मित्र के जरिए। तो अब यहाँ देखिए जो कविता में ऑप्शन दिया है वो ऑप्शन यहाँ नहीं है, ठीक है। तो वो भेज रहे थे सावन के जरिए। अब सावन कैसे आता है? बादलों के जरिए। तो हमने यहाँ क्या लगा दिया? बादल, ठीक है। वो बादलों के के जरिए जो है वो अपने पिता को संदेश भेज रहे थे। अब देखिए यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा अपना प्रेजेंट ऑफ माइंड लगाना पड़ेगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हमने बुक में पढ़ा है वो ऑप्शन नहीं देके उसके पर्यायवाची या समथिंग उससे सिमिलर चीज़ें दे दी जाती है। तो अब आपको बाकी सबसे कंपेयर करना है। वहाँ डाकिया तो था नहीं, देशभक्त तो बहुत थे मगर सब जेल में बंद थे, उनके अपने मित्र भी थे लेकिन वो भी जेल में बंद थे। तो अब बचा कौन? बादल। क्यों? क्योंकि वो सावन के जरिए सावन को संबोधित कर रहे थे और उसी को भेज रहे थे संदेश लेकर पिता के पास कि मतलब मेरी जो यहाँ स्थिति है वो तुम मत बताना, ये बताना कि मैं यहाँ खुश हूँ, 70 सेर मेरा वजन है, दो वक्त अच्छे से खाता हूँ, सोता हूँ, सबसे मिलता हूँ, लिखता हूँ, ये सारी चीजें उन्होंने बताई कि तुम ये जाकर वहां बताना। तो अब ये कौन लेके जाने वाला था? सावन। सावन अर्थात बादल। प्रश्न संख्या 32 है, स्नेह धारा में कौन सा अलंकार है? स्नेह धारा शब्द लिया गया ना, अब इसमें अलंकार कौन सा है? पहले ऑप्शन देखते हैं हम, रूपक अलंकार, उपमा अलंकार, अनुप्रास अलंकार और यमक अलंकार। अब जैसे यहाँ पर आ रहा है स्नेह धारा, स्नेह मतलब क्या होता है?
प्यार, जो हम जिसी को प्यार करते हैं तो हम बेहिसाब प्यार करते हैं, उसको हम कोई कंट्रोल नहीं करते। उसी तरह धारा, धारा अर्थात क्या होता है, जो नदी का प्रवाह होता है, वो भी में भी बैरियर या बंधन नहीं होता, वो बहती जाती है। तो यहाँ पर स्नेह और नदी की धारा को एक रूप में कर दिया गया, एक साथ मिला दिया गया, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, रूपक अलंकार होगा, क्योंकि इन दोनों के फर्क को हटाकर जो है इन्हें एक किया गया, एकता दिखाई गई, इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार है। प्रश्न संख्या 33 है, देशभक्ति का रास्ता कवि को किसने दिखाया? अब वो स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के कारण जेल में बंद है। अब ये रास्ता उन्होंने कैसे, किसने उनको दिखाया कि हाँ ये रास्ता ऐसा है जो अच्छा है, तुम इस पे चल सकते हो, यहाँ पर अपने देश के लिए हम काम कर सकते हैं, ये दिखाया उनको किसने? कवि के भाई ने, कवि के बहन ने, कवि की माँ ने या कवि के पिता ने? तो ये किसने दिखाया? वो दिखाया था कवि के पिता ने, क्योंकि वो खुद भी इसमें पार्ट लिए और उनके पिताजी ने, यानी कि कवि के दादाजी भी जो है वो इसमें सम्मिलित रहे, इसलिए उनके एक तरीके से उनके पिता ने ये सारी चीजें बताई और भवानी ने उस रास्ते को चुन लिया। प्रश्न संख्या 34 है, कवि के पिता किस धार्मिक ग्रंथ का पाठ करते हैं? तो ये मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कौन से धार्मिक ग्रंथ का पाठ करते थे, रामायण, गीता, कुरान या महाभारत। तो वो करते थे किसका? वो करते थे गीता का पाठ किया करते थे, दंड बैठक लगाया करते थे, सब ये था ना, वही चीज। प्रश्न संख्या 35 है, कवि के पिता कितने दंड करते थे? दंड यानी कि जो क्या कहते हैं, एक्सरसाइज का एक पार्ट होता है दंड मारना, वो 100, 160, 200 या 260। तो वो कितने दंड देते, दंड लगाते थे? वो लगाते थे 260, यानी कि 260 ये जो है वो दंड लगाया करते थे। प्रश्न संख्या 36 है, यानी कि 36। अपनी रोजमर्रा की प्रातःकालीन दिनचर्या खत्म करने के बाद जब कवि के पिता घर के ऊपरी हिस्से से नीचे आए तो उनकी आंखों में आंसू क्यों आए? अब भाई घर का जो ऊपरी हिस्सा है वहां दंड लगाना, गीता पाठ करना, एक्सरसाइज करना, सब कुछ वो करते थे। अब वो उतर के जब नीचे आने लगे सीढ़ियों पर तो उन्होंने पूरा परिवार नीचे देखा। अब पूरा परिवार नीचे है, सिर्फ एक व्यक्ति नहीं है, वो है भवानी, अर्थात हमारे कवि। जब वो नहीं है तो उनको, वो उनकी याद में जो है उनके पिताजी की आंखों में आंसू आ गए थे। क्या था? चोट लगने के कारण, पेट में दर्द के कारण, पुरानी यादों के कारण या घर के, घर में अपने लाडले पुत्र अर्थात कवि को ना पाकर। घर में सभी दिख रहे हैं, उनके चार बेटे हैं, चार बहनें हैं, पत्नी है, वो खुद है, मगर जो नहीं है वो है उनका लाडला पुत्र भवानी, जिसको वो वहां ना पाकर उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं।
प्रश्न संख्या है सैंतीस, परिताप का घर का क्या अर्थ है? अब यहाँ पे बोला गया है परिताप का घर। अब परिताप के घर का तात्पर्य क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है, तो ये आपको बताना है। खुशियों का घर, बड़ा घर, तकलीफों का घर, कष्टों का घर। तो अब परिताप मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। परिताप का मतलब होता है दुख, ठीक है, ये दुख का पर्यायवाची है परिताप। तो जाहिर सी बात इसका मतलब क्या हुआ, वो हुआ कष्टों का घर। क्यों अब उस घर में सबके पास दुख और कष्ट हैं? सबसे बड़ा कारण है क्योंकि उनके घर का एक सदस्य उनके बीच में नहीं है, इसलिए वो घर जो है इस समय परिताप का घर बना हुआ है, क्योंकि सभी वहां पर दुखी हैं। इसलिए कवि अपने घर को परिताप का घर क्यों कहते हैं? अब देखिए वही जो हमने बताया आ गया, क्यों उन्होंने बोला कि ये घर परिताप का घर है। जेल में होने की वजह से, क्योंकि वो खुद जेल में है, वजह से कवि के घर का माहौल गमगीन है। दूसरा है घर में बहुत सारे लोग होने के कारण, घर की आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण, घर की जर्जर स्थिति, जर्जर स्थिति मतलब यानी कि गिरने वाला है, टूट फूट है, इस वजह से। तो वहां पर सभी लोगों को दुख और कष्ट क्यों थे? क्यों? क्योंकि जेल में होने की वजह से कवि के घर का माहौल जो है गमगीन है। कवि हमारे जेल में है, इसलिए उस घर का हर एक सदस्य गमगीन है, दुख में है, तो उसको कष्ट हो रहा है कि भाई उनका जो है घर का एक सदस्य यहाँ पर नहीं है। प्रश्न संख्या उनतालीस है, कविता में कवि ने अपनी बहनों को किसका प्रतीक माना है? अब उन्होंने अपनी बहनों के बारे में, जैसे उन्होंने बताया ना था कि भाई जो है वो भुजा के समान है। भुजा के समान होने का तात्पर्य यहाँ पर यह था कि वो सब हमेशा उनको सपोर्ट देते हैं, उनको संबल प्रदान करते हैं और आपस में जुड़े रहते हैं, ठीक है, प्रेम भाव के कारण। अब बहनों को क्या चीज का प्रतीक उन्होंने बताया है? जिम्मेदारी का, प्रेम व ममता का, उपरोक्त दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही क्या था, उन्होंने प्रेम और ममता का प्रतीक बताया कि उनकी बहनें जो हैं वो प्यार लेकर आती हैं, माँ जैसा प्यार करती हैं वो सभी के साथ में, इसीलिए उनको प्रेम और ममता का प्रतीक बताया है। प्रश्न संख्या चालीस है, भुजा भाई में कौन सा अलंकार है? अब भुजा भाई कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार, रूपक अलंकार, उपमा अलंकार या अनुप्रास अलंकार। तो ध्यान दीजिएगा, देखकर पहचान गए होंगे, यहाँ पर भा और भा वर्ण की आवृत्ति के कारण यहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। तो सही ऑप्शन है आपका अनुप्रास अलंकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हे सजीले हरे सावन, हे कि मेरे पुण्य सावन, पंक्ति की विशेषता बताइए। अब इस पंक्ति में क्या विशेषता है, अर्थात किस चीज को प्रदर्शित किया जा रहा है। अब विशेषता का मतलब है किस चीज के बारे में इसमें बात हो रही है।
सावन की विशेषता का वर्णन किया गया है, पुण्य कर्म का विवेचन किया गया है, अत्यधिक वर्षा का वर्णन है। यहाँ पर सावन का मानवीयकरण किया गया है। अब आप अगर आप ध्यान से देखो क्या है, हे सजीले हरे सावन। अब सजीला कौन लगता है? जो सुंदर लग रहा है, और सजीला हमेशा किसको बोला जाता है? मानव को बोला जाता है। हे कि मेरे पुण्य पावन। अब पुण्य कौन करता है? मनुष्य करता है। तो इस तरीके से क्या हुआ, सावन का मानवीयकरण किया गया। यहाँ पर साज, सावन जो क्या है, वो एक जो है ऋतु है, मतलब एक महीना है। उस महीने का यानी कि वो एक प्राकृतिक चीज है, उसमें जान तो है नहीं, जड़ चीज है, उसको कंपेयर किससे कर रहे हैं? मानव से, यानी कि जीवित के साथ में। इसलिए ये क्या हो गया, सावन का मानवीयकरण किया गया है। प्रश्न संख्या 42 है, कवि सावन से अपने पिता को क्या नहीं बताना कहते हैं? अब वो सावन को यानी कि बादल को संदेश लेकर घर भेज रहे हैं कि अब वो बताते हैं कि उन्होंने बहुत सारी चीजें बताई कि मैं यहाँ खुश हूँ, मेरा वजन जो है वो 70 सेर हो गया है और मैं अच्छा खाता हूँ, बढ़िया से सोता हूँ, लिखता हूँ, सब कर रहा हूँ, जबकि ये सब झूठ है। ठीक है, ये सब वो बोल रहे हैं कि जाकर तुम घर में बताना, लेकिन साथ में वो कुछ एक और निर्देश देते हैं। क्या बोलते हैं कि तुम वहां जाकर ये मत बताना। अब क्या मत बताना? वो जेल में दुखी व अकेले हैं, वह गलत कार्य के लिए जेल गया है, वह जेल में बहुत सुखी है, उसको शारीरिक कष्ट हो रहा है। तो उन्होंने क्या बताया था, तुम वहां जाकर ये सब बताना, सिर्फ ये मत बताना कि मैं दुखी और अकेला हूं, आदमी से भागता हूं। ये बताया था ना, आदमी से भागता हूं, अर्थात मैं किसी से बातचीत नहीं करना चाहता हूं और मुझे यहाँ बहुत दुख है। ये वहां पर जाकर बोलते हैं कि तुम सावन ये सारी चीजें वहां मेरे घर पर जाकर नहीं बताना, नहीं तो वहां के लोगों को और ज्यादा कष्ट होगा। एक तो मेरे ना होने से ऐसे ही दुखी हैं और तुम जाकर जब मेरी सिचुएशन ये बता दोगे कि वो यहाँ पर उतना दुख झेल रहा है, तो फिर वो लोग और ज्यादा दुखी हो जाएंगे। प्रश्न संख्या 43 है, कवि जेल में क्या क्या करते हैं? अब वहां पर जो कैदी बंद होते हैं उनको हमेशा कुछ ना कुछ काम दिया जाता है करने के लिए। अब वो वहां पर क्या करते हैं? खेत जोतते हैं, यानी कि खेती करते हैं, कुर्सी मेज बनाते हैं, भाई वहां पर कैदियों को दिया जाता है ना काम। फिर तीसरा, लिखते पढ़ते व देश सेवा करके अपना नाम रोशन करते हैं। नेक्स्ट है मजदूरी करते हैं। तो जैसा कि कविता में बताया गया है वो है लिखते हैं, पढ़ते हैं व देश सेवा करके अपना नाम रोशन करते हैं। तो वो सारे ये काम कर रहे हैं। प्रश्न संख्या 44 है, जेल में कवि का वजन कितने किलो हो गया था? कितने किलो हो गया है? अब देखिए यहाँ पर आपको ध्यान देना है, वजन वो बताया गया सेर में बताया गया है, कविता में सेर में बताया है, उसे यहाँ किलो में भी कन्वर्ट कर दिया गया। सत्तर सेर है तिरसठ किलो, अस्सी सेर है तिरसठ किलो, नब्बे सेर है तिरसठ किलो, बीस सेर है तिरसठ किलो। तो अब आपको एक्चुअल में यहाँ दो चीजों के बारे में पता करना है। पहली चीज ये कि जो उनका वजन कविता में बताया गया है वो, और दूसरा उसके साथ जो किलोग्राम का जो पैमाना दिया कन्वर्ट किया गया वो सही। तो क्या बताया गया है कविता में? सत्तर सेर, तो यानी कि पहला हमारा एकदम सही है। और सत्तर सेर अगर हम उसको किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो वो 63 केजी आता है। प्रश्न संख्या 45 है, अर्थात 45। कवि के परिवार में कुल कितने सदस्य हैं? अब आपको काउंट करना पड़ेगा, ग्यारह, आठ, पांच या सात। अगर आप काउंट करो तो देखो कितने हैं, चार भाई चार बहनें, कितने हुए? आठ। एक हमारे कवि नौ, माताजी दस, पिताजी ग्यारह। तो टोटल कितने सदस्य हो गए? ग्यारह सदस्य हैं उनके घर में। प्रश्न संख्या है छियालीस। जब भी कवि के पिता काम करते हैं तो उनके कार्य करने के ढंग में क्या है? अब उनके कार्य करने के तरीके में क्या चीज होती है? कुशलता, शालीनता, तेज गति या उपरोक्त में से कोई नहीं। अब उन्होंने बोला था ना झंझा लरजता है, तो झंझा का मतलब क्या होता है? तूफान। अब तूफान क्यों क्यों उसे कंपेयर किया गया? अर्थात उनके काम में तेज गति रहती है। अब देखो यही क्वेश्चन पहले हमने दूसरे तरीके से करा, अब दूसरे तरीके से किया। तो समझ में आ रहा है ना कि क्यों मैं बोल रही हूं कि जो कविता में जो अर्थ है, जो कविता कह रही है वो तो समझना है, लेकिन उसके पीछे के आश्रय को भी समझना है। क्यों? क्योंकि इनके जो रूप हैं वो बदल जाते हैं। समझ में आया? नहीं तो फिर आप, अगर आप नहीं कर पाओगे तो फिर वहां दिक्कत होगी। अगर आपने अर्थ समझा, आश्रय नहीं समझा, तो कुछ क्वेश्चंस जो हैं इस तरीके से उलट फेर करके भी पूछे जाते हैं, फिर आप उसमें फंस जाओगे, फंस जाओगे ना, तो वही चीज है। तो यहाँ पर क्या लरस, क्या होता है उनके उसमें झंझा लरसता है, अर्थात झंझा अर्थात तूफान। तूफान कहने का तात्पर्य है कि उनके काम में जो है वो तेज गति रहती है। प्रश्न संख्या सैतालीस है, कवि का घर किसका भंडार है? धन का, अनाज का, खुशियों का या दुखों का? तो उनका जो घर है वो है खुशियों का भंडार, क्योंकि चार भाई चार बहनें सभी खुश हैं, है ना। लेकिन चूंकि भवानी नहीं है इसलिए आजकल वो परिताप का घर बना हुआ है। प्रश्न संख्या 48 है, भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म किस सन में हुआ था? कौन से सन में उनका जन्म हुआ है? 1911, 1913, 1912 या 1914? अब ये आ गया लेखक परिचय से क्वेश्चन, तो उनका जन्म हुआ है सन 1913 में।
प्रश्न संख्या उनचास है, कवि भवानी प्रसाद मिश्र की मृत्यु किस सन में हुई? अब हमने जन्म देखा 1913 में, तो उनकी मृत्यु कब हुई? सन 1982, 1983, 1984 या 1985? तो उनकी मृत्यु हुई है सन 1985 यानी कि 1985 को। प्रश्न संख्या 50 है, निम्न में से किस कवि को कविता का गांधी कहा गया है? अब यहाँ पर देखिए कहाँ पर आ गया, जहां पर हम उनकी भाषागत विशेषताएं पढ़ रहे हैं ना, काव्यगत विशेषताएं जो पढ़ते हैं, वहां से ये प्रश्न आया है। किस कवि को कवि जो है कविता का गांधी कहा गया है? कौन है कवि? शिव मंगल सिंह सुमन, भवानी प्रसाद मिश्र, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो किस कवि को बोला गया है कविता का गांधी? वो है भवानी प्रसाद मिश्र को बोला गया है। तो इस प्रश्न के साथ हमारा ये चैप्टर यहाँ समाप्त हुआ। अच्छे से हमने क्वेश्चन किया। तो इस चैप्टर के पहले भी मैं detail explanation, NCERT solution, multiple choice question, most important question, complete chapter revision सभी कुछ करा चुकी हूँ। और ये सभी आपको कहाँ मिल रहा है? हंड्रेड परसेंट फ्री, वो है magnet brains में। Magnet brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सभी सब्जेक्ट और सभी क्लासेस की एजुकेशन हंड्रेड परसेंट फ्री देता है। और ये सभी फ्री वीडियोस आपको मिल रहे हैं यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट magnet brains डॉट कॉम पे और हमारे ऐप जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। कहीं पे जाइए, निश्चिंत होकर आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जब भी पढ़िए ध्यान से पढ़िए, एकाग्रता के साथ पढ़िए। टेंशन लेकर आपको बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करनी है। जब अच्छे से पढ़ाई करोगे तो जाहिर सी बात है मार्क्स भी अच्छे ही आएंगे। तो इसी तरीके से पढ़ते रहिए और आगे हम और भी चैप्टर काव्यखंड के लेकर आ रहे हैं जिनके हम एमसीक्यूज कराएंगे। तो मिलेंगे नए चैप्टर के साथ नए वीडियो में। Thank you for watching, bye bye.